हेलो फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में हम जानेंगे कि आईटीसी होता क्या है और इसको हम जो है अपने GST Portal पे कैसे चेक कर सकते हैं। आईटीसी की अगर फुल फॉर्म की मैं बात करूँ तो इसका मतलब होता है input tax credit. इसको हम एक एग्जांपल से समझ लेते हैं। फॉर एग्जांपल, आपने जो है परचेज़ की है एक हज़ार रुपये की और उस पर आपने जो है अठारह परसेंट टैक्स दिया है, तो एक हज़ार पे अठारह परसेंट आपने जो टैक्स दिया है वो एक सौ अस्सी रुपये बनता है। इसी तरह से अगर आपने वही चीज़ जो एक हज़ार रुपये की खरीदी थी वो बारह सौ रुपये की सेल करी है और उस पर भी आपने जो है अठारह परसेंट टैक्स लिया है, तो बारह सौ का अठारह परसेंट टैक्स बनता है दो सौ सोलह रुपये और आपने जो टैक्स दिया था वो एक सौ अस्सी रुपये था जो हमने परचेज़ की थी। तो दो सौ सोलह में से एक सौ अस्सी रुपये निकालने के बाद छत्तीस रुपये टैक्स बनता है। ये टैक्स जो है हमें सरकार को पे करना होता है। बट अगर हमने जो है परचेज़ जो की है वो हमारी सेल से ज़्यादा है तो वहाँ पे हमारा input tax credit जो है वो पोर्टल पे शो हो जाता है। फॉर एग्जांपल, एक लाख की आपने पूरे महीने में परचेज़ करी है और उस पर आपने अठारह परसेंट टैक्स दिया है, तो टोटल आपने एक लाख अठारह हज़ार रुपये जो है अपनी पार्टी को पे किए हैं। उसके बाद आपने जो सेल की है वो आपने पचास हज़ार रुपये की की है एक महीने के अंदर और उस पर आपने जो है नौ हज़ार रुपये टैक्स पार्टी से लिया है। तो अठारह हज़ार रुपये में से नौ हज़ार रुपये लेस करके नौ हज़ार रुपये जो बैलेंस बचता है वही हमारा आईटीसी होता है, उसी को हम input tax credit बोलते हैं। तो इसको हम पोर्टल पे कैसे चेक करते हैं इसको हम आगे वीडियो में देखने वाले हैं। इसके लिए आपने क्या करना है, कोई भी ब्राउज़र अपना ओपन कर लेना है। उसके बाद जो है सर्च बॉक्स में आपने टाइप करना है G S T dot government dot in. ये लिखने के बाद आपने सिंपली एंटर प्रेस कर देना है। एंटर प्रेस करने के बाद आपके सामने जीएसटी की जो है साइट ओपन होके आ जाएगी। यहाँ पे आपको लॉगिन पे क्लिक करना है। उसके बाद आपके सामने यूज़र नेम पासवर्ड का एक ऑप्शन शो होगा। तो आपने सिंपली क्या करना है, जो भी आपके GST Portal का आईडी और पासवर्ड है वो यहाँ पे आपने डाल देना है। तो यहाँ पे मैंने यूज़र नेम के अंदर अपनी जीएसटी की आईडी डाल दी है। जीएसटी की आईडी डालने के बाद जो है पासवर्ड पे मैं क्लिक करता हूँ और यहाँ पे जो है फटाफट से अपना GST Portal का पासवर्ड एंटर कर देता हूँ। उसके बाद नीचे की साइड आपको कैप्चा का एक ऑप्शन देखने को मिलेगा। तो ये वाला कैप्चा जो भी आपको पिक्चर में देखने को मिल रहा है सिंपली यही आपने ऊपर की साइड एंटर कर देना है। एंटर करने के बाद आपने लॉगिन पे क्लिक करना है। लॉगिन पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे आपको जो है जीएसटी का पोर्टल आपको ओपन होके आ जाएगा। ऊपर की साइड आपको काफ़ी सारे ऑप्शन देखने को मिल रहे हैं, जैसे डैशबोर्ड, सर्विसेज, उसके बाद जीएसटी लो। तो यहाँ पे आपने क्या करना है, सर्विसेज पे क्लिक करना है। उसके बाद लेज़र पे क्लिक करना है। लेज़र पे क्लिक करने के बाद आपके सामने काफ़ी सारे ऑप्शन आपको देखने को मिल जाएंगे। तो सिंपली आपने सेकंड वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है जिस पे लिखा हुआ है इलेक्ट्रॉनिक क्रेडिट लेज़र। जैसे ही आप इस पे क्लिक करोगे तो आपके सामने आपका आईटीसी जो है वो आपको शो होने लग जाएगा। जैसे यहाँ पे लिखा हुआ है आईटीसी बैलेंस एज ऑन छब्बीस पाँच दो हज़ार चौबीस और अमाउंट के अंदर जो है पाँच लाख चौबीस हज़ार दो सौ तिरपन रुपये लिखा हुआ है। तो इसका मतलब ये है कि छब्बीस पाँच दो हज़ार चौबीस तक जो मेरा आईटीसी है वो पाँच लाख चौबीस हज़ार दो सौ तिरपन रुपये है।
ये हमारा जो आईटीसी होता है, ये हमारा मंथ वाइज जो है वो आगे फॉरवर्ड होता रहता है। फॉर एग्जांपल इस महीने मेरा पाँच हज़ार था, अगले महीने मैंने जो भी परचेज़ करी उसमें दो हज़ार रुपये और बढ़ गया, तो ये टोटल सात हज़ार रुपये हमारा अगले महीने में हमें देखने को मिल जाएगा। तो इस तरह से आप अपना आईटीसी यानी Input Tax Credit को चेक कर सकते हो। होपफुली ये वीडियो आपको अच्छी लगी होगी। अगर अच्छी लगी है तो आप इसे लाइक कर सकते हैं, दोस्तों के साथ शेयर कर सकते हैं और अगर आप चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब भी कर सकते हैं।